जैहिस्त वंदे माचरम सातियो मैं हूँ प्रेंस SSC GD में सलेक्टेड जी हाँ आपका टाइम बिल्कुल भी खराब नहीं होगा ओल्ली चार मिनट के अंदर दोस्तों यह मैं बात को खतम कर दूँगा यहाँ पर सारी बाते जो भी आप सभी के मन में सवाल आ रहे सबसे पहला सवाल है भाई हमारे दिल्ली प्लिस का जो स्कोर है वो इंक्रीज नहीं हो रहा है क्या करें कैसे हम अपने स्कोर को इंक्रीज कर सकते हैं तो सबसे पहला दोस्तों जो आप गलती कर रहे हैं लेकिन अब उन्होंने इतना tough बनाना इस्टार्ट कर दिया है, मैं tough भी नहीं वोलूगा, ठोड़ा सा दोस्तों यह बोलूगा, कि moderate उन्होंने बनाना कर दिया है, ठोड़ा सा extra उन्होंने दोस्तों यहाँ पर तो प्राक्टिसर देने की ज़रुवत है, जी हाँ, आपको PY कि यानी पिर भी इसी एक कोस्तन लगाने की बिलुकुल आवर सकता है मेरे भाई क्योंकि आप वहाँ पर practice set लगा रहे हैं practice set टप से टप बन सकता है लेकिन आप ये गलती कर रहे हैं कि आप ये समझनी कोस्ते से नहीं कर रहे हैं एक्जाम में किस तरीके कोस्टन आते हैं, सबसे पहले आप PYQ लगाईए, टेस्ट में पर जाकर मेरा कोई पास वगरा नहीं है, ताकि बाद में आप बोले हैं आप पास दे रहे हो, जो मर्जी आप कहीं से भी ले सकते हो, टेस्ट में अपने आप में एक बैस्ट चीज है, आप सुभी लोगों को बताने जरुत भी नहीं है, तो वहाँ जाईए, PYQ लगाईए आराम से, और दोस्तों अपना जो है वहाँ पर एक बार इसकोर चेक कीजिए, कि हाँ मेरा PYQ में कितना स्कूर आ रहा है, और वहाँ प्रैक्टिस एड़ में कितना आ आ रहा है, डिफ नहीं हो रहा है, तो किस तरीके से हम काम करें, लाश्ट के टाइम में एक महेरा जो हुआरे पास बचा हुआ है, इसमें आपको क्या करना है मिर भाई, तो को इसमें सिंपल सी बात बताऊँगा, इसमें आप सुभी को जादा से जादा प्रैक्टिस पिर भी इसीर कोसन की कर लेकिन इसको लगाने के बाद 7-8 तक पहुंच जाता है, 8-8 भी पहुंच जाता है, 9 कोर्षन भी ठीक ही है, और GKGS का भी दोस्तों सही है, क्योंकि जादा जार दोस्तों आपको पिर्वी सिर कोर्षन देखने को मिलेंगे, भाई, कम्प्यूटर एक बहुत बड़ा पोर्षन नहीं है, कम्प्यूटर के दोस्तों इसमें आप सम्धिक सम्धिक 300-400 कोर्षन मिल जाएंगे, और 300-400 कोर्षन में से दोस्तों आपके सिफ्ट में 3 या 4 कोर्षन तो इसी चीज से मिलेंगे, तो यह बहुत अच्छी चीज है मिरा भाई, क्योंकि पिर्वी सिर कोर्षन दोस् इसमें आपको इसमें आपको दोस्तों एक्ष्ट्रा फेट की साथ बात बताई गई है, और इसमें दोस्तों सब चीज है, मैथ है, रीजिनिंग है, GKGS है, और कम्प्यूटर है, ठीक है, और दोस्तों टॉपिक वाईज दिया हुआ है, जैसे मैंने आपको उताए, प्राश कोसर मन सकते हैं, ठीक है, यह सारे देखिए दोस्तों, टाइम और वर्क से, टोटल इसमें जो कोसर मने है, वो बने इसमें, इसमें मने है, दोस्तों 24 कोसर मने है, तो टफ से टफ कोसर इसमें बना है, यानि किस प्रिकार से कोसर पूछ सकता है, टॉपिक वाईज दिया अब आते है'm cent topic पर min topic क्या है mean topic यह है कि भाई देखो लगातार आप जब आप क्या कररहे है नया पड़ने कोशिस कररहे है नया पड़ने कोशिस करने में आप पुराना आपका पड़ा हुआ है उसको भी आप revision नहीं कर पा रहे है मेरे भाई देखो ना आपका नया रहेगा ना आपका पुरा रहेगा दोनों में आप उलज जाओगे इसलिए जिदन आपने पड़ा हुआ उसका रिवीजन करते रहे ऐसा नहीं है बहुत सारे बच्चे क्या अगर रहे है कि नया नया किलास देख रहे है भाई देखो सबसे पड़ी गलती तो यही कर रहे है आपकी 15 कोशन के आप एक किलास देख रहे हो मैत की कोशन के मान के चलो उसमें 15 कोशन आपको एक घंटे में बताए जा रहे है अब आपके पास इतना फालत टाइम है क्या एक घंटे में आप 15 कोशन करोगे मैत के अगर आप खुद से भी ल लोगे न तो वो दिमाग से निकल जागा अपना माइंड यूज करोगे लास्ट टाइम में तो आपको पता रहेगा कि ये कोशन मैंने ऐसे किया था और बहुत सारे बच्ची है क्या कर रहे है नए-ने टीचरों को पकड़ रहे है वहाँ पर GK क्लास कर रहे है भाई GK क्लास आप एक घंटे में कितने कोशन करोगे पता है 20-25 कोशन और यहाँ पर एक घंटे में आप 200-300 कोशन कर जाओगे तो आप अपना खुद का रुक्सान कर रहे है वीडियो क्लास देख कर मैं वह नहीं बोल रहा हूँ कि भाई आप थोरी वाले गलास देख सकते हो लेकिन जो प्रक्तिस सेट वाले गलास है उसको अभी ना देखें भाई रियल बात बता रहा हूँ क्योंकि अगर वहाँ पर आपना टाइम वरवाद कर लिया ना तो जो लोग यहाँ पर अपना सेल्फ इस्टेडी कर रहे है ना एक एक घंटे में पान सो तीन तीन सो कोसन करने जी के के वह आप से आगे निकल जाओगे सही बतारों वह आप से आगे निकल जाएंगे ये बात ध्यान रखना आप नया पढ़ रहे हो लेकिन यह नहीं पता है कि आप एकजाम में तो वह भी आयागा जो आप पढ़ हो रहे हैं ओर फालत के बरबात करना बंद कीजी सी यह यह इलिए ब्लस ऩार बशानुआ है तर आज के इस वीडियो में इतने थैंकियो लोफ और जैहिन वंदे मातरम